Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. Allahabad High Court से जो आर ओ ए आर ओ की वैकेंसी है, इसके संबंध में कल एक न्यूज़ पता चली, जो कि वीडियो के माध्यम से उसके बारे में मैंने आपको जानकारी दी कि जैसा आप सभी जानते हैं कि जो एजेंसी इस एग्ज़ाम को करवाती थी तो एजेंसी बदल गई है। तो जो एजेंसी है वो परीक्षा का जो पैटर्न है शायद उसमें भी कुछ बदलाव करने वाली है। और जैसा आप सब जानते हैं कि प्री होता है और स्टेज टू होता है, यानी कि मेंस, जिसमें टाइपिंग टेस्ट लिया जाता है। तो ये चर्चा चल रही थी कि जो टाइपिंग टेस्ट है और आपका प्री का एग्ज़ाम है, ये दोनों एक साथ करवाए जाएंगे और जो आपका रिज़ल्ट है एक साथ जारी किया जाएगा। हालांकि आप सभी जानते हैं कि जो कट ऑफ वगैरह है वो प्री की जारी नहीं की जाती है, सीधे-सीधे मेंस के बाद जो फाइनल रिज़ल्ट है वो जारी कर दिया जाता है। तो जब ऐसा ही सिस्टम है तो ये जो नई एजेंसी है वो दोनों परीक्षाओं को करवाने के बाद ही जो फाइनल रिज़ल्ट है वो सीधा जारी करने के उसमें है कि ऐसा करते हैं जो प्री है और मेंस है दोनों एक साथ करवाने के बाद जो फाइनल रिज़ल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा। तो ऐसा चर्चा चल रही थी, तो उसी संबंध में जो अपडेट आई थी वो मैंने आपको दी थी। तो बहुत से बच्चों ने लगातार काउंटर क्वेश्चन किए, पूछा कि सर एक साथ चार लाख लोगों का टाइपिंग टेस्ट कैसे हो सकता है, इतने कंप्यूटर कहाँ हैं, इतने जो ये हैं वो कहाँ से उपलब्ध हो पाएंगे, इनको सेंटर कहाँ मिलेंगे और ये सारी चीज़ें। एक साथ इतना सारा, इतना बड़ा प्रोसेस, एक साथ इतना सारा टाइपिंग टेस्ट होना तो बहुत ही मुश्किल है, कैसे ये सारा एग्ज़ाम हो पाएगा। और ये खबर बिल्कुल गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। तो देखिए, होने वाला है या नहीं होने वाला है ये या तो हाई कोर्ट जानता है या तो फिर आप ही बहुत अच्छे तरीके से जानते होंगे तो आपको भी बेहतर तरीके से पत-, पता होगा कि होने वाला है या नहीं होने वाला है। और अगर ऐसा कुछ होगा या नहीं होगा तो वो नोटिफिकेशन के साथ ही आपको जानकारी मिल जाएगी कि होगा या नहीं होगा। जो Allahabad High Court से अपडेट मिली थी, बस वो अपडेट मैंने आप तक पहुंचाई थी कि ऐसा कुछ होने की चर्चा चल रही है और हो सकता है आपका जो पैटर्न है वो बदल जाए। अब बात करते हैं कि चार लाख लोगों का एक साथ एग्ज़ाम कैसे हो सकता है, प्री के साथ साथ टाइपिंग कैसे हो सकती है, क्योंकि ये एग्ज़ाम तो ऑफलाइन होता है। तो देखिए, चर्चा ये भी है कि ऑनलाइन एग्ज़ाम करवाया जाए, जो आपका ये Allahabad High Court का एग्ज़ाम है ये ऑनलाइन हो और इसके साथ ही टाइपिंग हो। और आप एसएससी को तो शायद बखूबी जानते ही होंगे, एसएससी दस बारह पंद्रह लाख लोगों का एग्ज़ाम कंप्यूटर से ऑनलाइन ही करवाती है। आप जो आईबीपीएस है उसके एग्ज़ाम तो जानते ही होंगे कि इनके भी एग्ज़ाम एक साथ करवाए जाते हैं, दस बारह पंद्रह लाख लोग एग्ज़ाम देते हैं। तो फिर ये चार लाख किस गिनती में आते हैं? और रही बात चार लाख फॉर्म की, तो जो पिछली भर्ती आई थी उसमें मात्र तिरासी हज़ार के लगभग कुछ लोगों ने ही फॉर्म भरा था।
और हाँ, उम्मीद है कि इस बार जो फॉर्म है वो 2 लाख 3 लाख के समथिंग पहुंच जाएगा, क्योंकि बेरोजगारी इतनी चरम सीमा में पहुंच चुकी है कि हो सकता है कि जो इस बार वैकेंसी आए तो उसमें बच्चे एकदम फॉर्म के लिए बैठे ही हैं कि जैसे ही नोटिफिकेशन आए तो हम भर दें। और आपने अभी विधानसभा विधान परिषद वाले में भी देखा, काफ़ी बच्चों ने फॉर्म भरा था, तो निश्चित तौर पर इसमें भी काफ़ी फॉर्म भरे जाएंगे। हो सकता है 2 लाख 3 लाख फॉर्म भर दिए जाएं, लेकिन 4-5 लाख पहुंचना मुश्किल है। लेकिन मुश्किल कुछ भी नहीं कहा जा सकता कितना फॉर्म पड़ जाए, क्योंकि आपने अभी पीसीएस एग्ज़ाम में देखा कि पहली बार जो 6 लाख 7 लाख था वहाँ आंकड़ा पहुँच गया था। तो फॉर्म कितने भी भरे जाएं, अगर जो एजेंसी इसका जिम्मा ली है एग्ज़ाम कराने की, ऑनलाइन या ऑफलाइन जैसा भी, और जैसा वो सही समझेगी, तो ये उसका काम है कि उसको कैसे कराना है। और अगर प्री के साथ साथ टाइपिंग हो जाती है तो इसमें आपकी क्या प्रॉब्लम है, आपको क्या समस्या है? ये तो आप ही के लिए बेहतर है कि जहां आप कट ऑफ से बाहर ही पहले ही बाहर हो जा रहे थे 140, 45, 50 नंबर लाके, तो कम से कम इस बार आपको टाइपिंग में मौका भी मिलेगा और 50 में 50 लाएंगे तो आपका स्कोर ही इंक्रीज़ होगा और हो सकता है आप कट ऑफ में आ जाएं और ज़्यादा स्कोर करेंगे तो और भी बेहतर है आपके लिए, इसमें तो कोई समस्या है ही नहीं। और अब बात करते हैं, कुछ बच्चों के ये भी क्वेश्चन थे कि सर अगर एक साथ एग्ज़ाम होगा तो हम टाइपिंग स्पीड तो हमारी है नहीं, कैसे बढ़ाएं, क्या करें? तो इसके लिए सबसे अच्छा सॉल्यूशन यही है कि आप अभी से टाइपिंग में लग जाएं। ऐसी कोई रामबाण दवा नहीं है कि आप खा लेंगे और आपकी स्पीड जो है वो 40 की स्पीड में भागे या 50 की स्पीड में भागने लगे। ऐसी कोई रामबाण दवा नहीं है कि जिस दिन आपका एग्ज़ाम हो आप दवा खाएं और एग्ज़ाम सेंटर पहुंच के और टाइपिंग जो है 50 की स्पीड में कर दें। ऐसी कोई रामबाण दवा नहीं है। आप अभी से टाइपिंग शुरू कर दें, आधा घंटा एक घंटा, और जब नोटिफिकेशन आ जाए उसके बाद देखिए कि एक साथ एग्ज़ाम करवा रहे हैं टाइपिंग का या बाद में करवा रहे हैं, उसके अनुसार आप अपनी जो रणनीति है, स्ट्रेटजी है, उसको बदल सकते हैं। हालांकि अभी जो आपका है वो पढ़ाई के साथ साथ आधा एक घंटा जितना भी आपको टाइम मिलता है टाइपिंग करें, निश्चित तौर पर करें। और टाइपिंग की स्पीड वगैरह कैसे बढ़ाएं और ये सारी चीज़ें, इस पर एक अलग वीडियो उस पर मैं आपको चर्चा करके बता दूंगा, डिस्कस कर दूंगा कि कैसे आप अपनी जो स्पीड है उसमें नियंत्रण ला सकते हैं, कैसे स्पीड बढ़ा सकते हैं और जो आपकी गलतियां होती हैं उनको कैसे कम कर सकते हैं, वो एक अलग वीडियो में आपको बता दिया जाएगा। यहाँ पर बताएंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा हो सकता है। बस आपके लिए स्पीड के लिए बढ़ाने के लिए यही एक सॉल्यूशन है कि आप अभी से टाइपिंग में लग जाइए, आधा घंटा एक घंटा जितना भी आपको टाइम मिलता है। तो यही इन्फॉर्मेशन थी कि कैसे 4 लाख लोगों का एग्ज़ाम एक साथ प्री और मेंस होगा। तो एग्ज़ाम ऑनलाइन होने की चर्चा है, इसीलिए ये चल रहा है। ऐसा नहीं है कि आपका प्री ऑफलाइन हो और मेंस के लिए कहीं और सेंटर भेजें आपको, मतलब टाइपिंग कहीं और करवाने भेजें।
तो वहीं होगा, ऑनलाइन होगा। तो ये भी है कि ऑनलाइन के साथ साथ आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा और टाइपिंग भी 10 15 20 मिनट बाद, आधा घंटा बाद, जितना भी वो टाइम शेड्यूल होगा उस अनुसार वो करवा लेंगे। और अब तो बेहतर तरीके से आप समझ गए होंगे, तो मुझे नहीं लगता है अब कोई कन्फ्यूज़न होगा। और अगर ऐसा कुछ नहीं होता है, वैसे ही होता है, ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा तो ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा तो टाइपिंग का ये है कि नहीं हो सकती है एक साथ, लेकिन ऑनलाइन की चर्चा है इसीलिए टाइपिंग की भी चर्चा है कि एक साथ हो जाएगी। तो अब आप लोग बेहतर समझ गए होंगे। Thank you, मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.